हलो प्रेंड वेलकम ही आपका मेरे निव वीडियो में तो आज हम बात करेंगे बहुत ही खुपसूरत फ्लावरिंग लैंड के बारे में जिसे फायर क्राकर बोलते हैं तो देख सकते हो आप यह मैंने बकेट में लगाया हुआ है कितने अच्छे से फ्लावरिंग हो रही है और बहुत ही खुपसूरत दिखने वाला पोधा होता है यह और यह मेरे पास दो पोधे है इसके एक मैं लाई थी तो वो जब मैं रिपोर्ट कर रही थी तो उसमें जड़े नई बनी थी क्योंकि वो कटिंग ही थी तो मैं जब दूसरी बार गई तो मैंने नर्शरी वाले भाईया से बोला था तो उन्होंने एक पोधा फ्री में दे दिया था और जो कटिंग ही थी जड़े नई बनी थी तो वो भी चल पड़ा है और यह देख सकते हो यह मारा दोसरा पोधा है इतना बड़ा हो चुका है और पहले जो दिखाया था वो वही कटिंग है जिसमें जड़े नई बनी होई थी तो उसमें भी जड़े आ चुकी है तो बहुत ही आसानी से यह ग्रो होने वाला पोधा है कटिंग से और नर्सरी वाले इसे कटिंग से इग्रो करते हैं छोटी सी छोटी कटिंग इसकी चल पड़ती है वो भी मैं आपको वीडियो के लाश्ट में दिखाऊंगी तो वीडियो पूरा देखिएगा अच्छा लगे तो लाइक करिएगा और निव होतो चाइनल को सबस्क्राइब भी करिएगा तो आप देख सकते हो इसमें निव निव ग्रो श्टार्ट हो चुकी है और निव निव शूट भी निकल चुके है नीचे से तो इस पोधे में अभी गर्मियों में जो सुके हुए थे उसको मैंने कट कर दिया था तो निव निव शूट निकल चुकी है तो ये देख सकते हो इस तरह से जो भी टहनी सुक जाती है उसे हमें हटाना चाहिए तो निव निव ग्रो श्टार्ट हो चुकी है और इसके मिट्टी की बात करेंगे तो हम बाकी पौदों के लिए जो मिट्टी बनाते है वही मिट्टी इस पौदे को भी चलती है और पर पोरस होनी जरूरी है ज्यादा पानी की जरुरत नहीं होती है इस पौदे को और इस पोदे को धूप की जरुत होती है। धूप में ही यह अच्छे से फ्लावरिंग करता है। और बहुत ही खुबशूरा दिखने के साथ साथ ही ये बहुत अच्छे से एकदम से जुमर की तरह दिख जाता है और रेड रेड इसमें फ्लावरिंग भी होती है तो और हम इसमें खाट डालने की बात करें तो इसमें आप गोबर की खाट भी डाल सकते हो और अभी मैं बहु से गुड़ाई कर लूँगी और हमें इसमें पानी का बहुत ध्यान देना होता है पानी ज्यादा नहीं डालना होता है नहीं तो इसमें फ्लावरिंग नहीं होती है तो मैंने लिया है या पे गोबर की खाट और गोबर की खाट बहुत अच्छे से काम करती है नियू नियू प्छीर देती हुँ, यह फ्लावरिंग के लिए निटी हटा देती हूँ परकी, ताहिक नीचे जल्दी से यह खाद जो मैं डाल रही हूँ वह कमपोस्ट में मिक्स हो जाए और गल्च आए ताकि तभी जड़ों तक पहुचेगा क्योंकि इसे गल्ले में वक्त लगता है जल्दी ये गल्टा नहीं है तो पहले मैं इसकी मिट्टी हटा देती हूँ पूरी मिट्टी हटा दूँगी और उसके बाद मैं इसमें डालूँगी पोटैश और डियेपी के दाने उसके बाद मैं डालूँगी गोबर की खाथ तो इस तरह से आप देख सकते हो बहुती खुपसूरत और कम केहर में इसे ज्यादा केहर की जरुरत नहीं होती है बस पान पचास रुपे में ये नर्सरे में मिल जाता है और अगर आपको कहीं मिल जाया आजुबाजु में तो आप कटिंग से भी इसे आसानी से लगा सकते हो मैंने इसी पोदे से कटिंग लेके जुन मंत में लगाया था वही कटिंग मैं दिखाऊंगी निव निव ग्रोश टार् मिट्टी ताकि यह निचे से अच्छे से गल जाय और बहुत अच्छे से जड़ो को इसका पोशन मिल सके और पोदा अच्छे से फिर चे अच्छे से ग्रोथ करें और ज्यादा से ज्यादा फ्लावरिंग हो तो इस तरह से मैंने ये गोबर की खाद भी उपर से डाल दी है तो आप भी इसी तरह से इसे ज्यादा फ्लावर पा सकते हो इस तरह से खाद डाल सकते हो बहुत ही खुपसूरत है मुझे बहुत दिनों से इसकी तला स्थीत और मुझे ये पोदा नर्शरी में दिखा तो मैं ले आई थी पिछले साल मतलब फरवरी में लाए थी मैं तो इस तरह से मैंने उपर से मिट्टी ढख दी है तो बहुत ही ज्यादा खुपसूरत दिखने वाला पोधा और यह देखे उसकी कटिंग मैंने लगाए थी तो जून में लगाए थी और नियो नियो शूट निकल चुके है इसमें तो ये बताओंगे किस तरह से इसकी कटिंग ग्रो करनी है तो यह देखें फ्रेंड यह मैंने कटिंग ली है और आपको अलवेरा में इसे डिप करके मिट्टी में इस तरह से दबा देना है छोटी से छोटी अगर आपको कटिंग भी लेते हो तो भी यह चल जाती है बहुत तंदा या किने